Hello guys, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. So as 6th of June getting closer and closer, Indian football fans के दिमाग में जो एक क्वेश्चन है और ज़्यादा वो यहाँ पे बढ़ता जा रहा है, वो है यहाँ पे कि क्या इंडिया यहाँ पे वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के Round 3 में क्वालिफाई कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, एंड क्या है उसका इक्वेशन। तो अगर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक सिंपल सा equation at the moment India के लिए है। इक्वेशन मैं सिर्फ सिंपल बोल रहा हूँ, चैलेंज तो ऑब्वियसली यहाँ पे बड़ा है ही है कि हमें यहाँ पे कुवैत को सिक्स्थ ऑफ जून को हराना है। जैसे ही हम यहाँ पे कुवैत को सिक्स्थ ऑफ जून को हराते हैं तो पहले तो भाई यहाँ पे Kuwait World Cup qualifiers Round 3 की रेस से बाहर हो जाएगा, चाहे भले ही उसके बाद वाले मैच में वो यहाँ पे अफगानिस्तान को कितने भी मार्जिन से हरा दे, they are out of the World Cup qualifier, simple as that. And दूसरा यहाँ पे अफगानिस्तान के लिए भी इक्वेशन उतना ही टफ हो जाएगा फिर, क्योंकि उनको फिर यहाँ पे कतार एंड कुवैत दोनों के सामने रिजल्ट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। इन दोनों मैचेस में I think 4 point उनको इकट्ठा करने पड़ेंगे, यानी कि 1 विन एंड 1 ड्रॉ, जो कि अफगानिस्तान के लिए यहाँ पे कुवैत एंड कतार के सामने it will be difficult, it's not going to be easy. चाहे भले ही कतार की यहाँ पे यूथ टीम भेजी हो उन्होंने, लेकिन वो चैलेंज रहने वाला है। एंड वो इंडिया के लिए भी, चाहे वो इलेवंथ को जो हमारे लिए चैलेंज है वो, वो बड़ा चैलेंज ही है, चाहे भले उनकी यूथ टीम है। सो इंडिया के लिए एट द मोमेंट जो यहाँ पे बेस्ट और यहाँ पे क्या बोलते हैं कि अपने ऊपर खुद के ऊपर रिलाई करके जो जाने का ऑप्शन है वो वही है कि हमें यहाँ पे कुवैत को हराना है। अगर इंडिया कुवैत को नहीं हरा पाती देन आपको फिर यहाँ पे कतार को हराना पड़ेगा, and that is the bigger challenge. And I don't think so कि अगर आपने कुवैत को नहीं हरा पाए तो फिर आपकी जो मेंटालिटी है वो सारी चीज़ें वो डाउन हो जाती है ना, आप अवे में खेलने जाते हो तो it it's always you can say कि difficult thing. So this is the at the moment the challenge. But दूसरी साइड हम सबको पता है कि यहाँ पे इक्वेशन तो हम सब, अ, क्या बोलते हैं कि ईजी इस वे में हो चुका है, लेकिन चैलेंज आपके लिए उतना ही बड़ा है क्योंकि खुद आपने वो चैलेंज को बड़ा कर दिया है। आपने जो अफगानिस्तान के सामने जिस तरह से परफॉर्मेंस दी उससे काफ़ी सारे फैंस को यहाँ पे डेफिनेटली वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि भैया टीम उस दिन कैसे टर्न अप होगी, क्योंकि किसी को भी एट द मोमेंट आप किसी से भी पूछेंगे तो वो कॉन्फिडेंटली वो नहीं बोल सकते कि हाँ भाई हम यहाँ पे अच्छा ही करेंगे, क्योंकि पता नहीं चलता कि भाई टीम किस तरह से यहाँ पे परफॉर्म करने वाली है। तो I think वो अफगानिस्तान वाले मैचेस ने काफ़ी ज़्यादा फैंस के दिमाग में डाउट भी यहाँ पे वो रेस कर दिया है कि भाई कैसे टीम यहाँ पे परफॉर्म करेगी। बट लेट्स होप सो यहाँ पे इगोर स्टिमैच एंड टीम को एक प्रॉपर टाइम मिला है। There is a very good mixture of youth and experience player at the moment squad में, एंड uh, काफ़ी सारे प्लेयर यहाँ पे ट्रेनिंग में अच्छा कर रहे हैं, लुकिंग फिट, एंड uh, काफ़ी सारे प्लेयर यहाँ पे आईएसएल में भी अच्छा करके आ रहे हैं। सो एक कॉन्फिडेंस वो लेके आ रहे हैं। नाउ लेट्स सी कितना वो कॉन्फिडेंस यहाँ पे अपने जो ये नेशनल टीम के लिए ये क्रूशियल मैच है उसमें यहाँ पे दिखा पाते हैं। एंड आपको फैंस का भी सपोर्ट यहाँ पे ज़बरदस्त मिलने वाला है। सो उसमें आप ये नहीं बोल सकते कि भाई हमको क्राउड का सपोर्ट नहीं था, ऐसा कुछ नहीं था। Everything is set for this team and they just need to deliver, simple as that guys. So मेरे को लगता है कि यहाँ पे परफॉर्मेंस तो हम बेटर देंगे, रिजल्ट का कुछ कह नहीं सकते क्योंकि football is a unpredictable game, so you never know, anything can happen. And Kuwait is also coming up with a great preparation, so I think उस उसमें मैं मेरे को लगता है कि चैलेंज तो तगड़ा है। बट इंडिया के लिए यहाँ पे Lots to prove and let's see यहाँ पे इगोर स्टिमैच एंड टीम किस तरह से यहाँ पे परफॉर्मेंस देती है। Let me know guys what do you think about this team and आपको क्या वाइब आ रही है, आपको क्या लग रहा है कि क्या हम यहाँ पे कुवैत को हरा देंगे इस मैच में या फिर हम यहाँ पे Round 3 की जो रेस है उससे बाहर हो जाएंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे फाइनली इंडियन टीम को कोई यहाँ पे स्पॉन्सर मिला है। वैसे ये डील काफ़ी लंबे टाइम पहले अनाउंसमेंट हुई थी Indigo के साथ, बट अब यहाँ पे ऑफिशियली आप बोल सकते हैं कि इन दी वर्किंग मोड भी आ चुकी है, जहाँ पे Indigo एंड AIFF की ये डील हो चुकी है कंप्लीट। Let's see यहाँ पे डिटेल कुछ आई नहीं है डील्स की कि किस तरह की यहाँ पे डील हुई है, कि बार्टर डील है कि जहाँ पे हमारी जो टीम है वो सिर्फ Indigo में ट्रैवल करेगी, सामने से कोई पैसा नहीं मिलेगा आपको sponsorship का एज सच, एंड वो हमारा ट्रैवल एक्सपेंसेस यहाँ पे क्या बोलते हैं कवर करेंगे एंड इंडियन टीम उनको यहाँ पे क्या बोलते हैं कि एज अ ट्रैवल पार्टनर यहाँ पे उनको प्रमोट करेगी। इस तरह की डील है या फिर उसमें कैश मनी मनी भी यहाँ पे इन्वॉल्व है। I think उस तरह की कोई भी डिटेल अभी तक बाहर नहीं आई है, बट अच्छी बात है कि चलो भाई कोई तो यहाँ पे एज अ स्पॉन्सर मिला, क्योंकि हम सबको पता है कि indian football में एट the moment भाई आपके पास ना तो लीग का स्पॉन्सर है ना कोई जर्सी का स्पॉन्सर है। उस वे में आप देखिए कि आपकी जर्सी पूरी प्लेन इसीलिए है। सो I think चलो अच्छी बात है कि कोई डील यहाँ पे फाइनली वर्किंग मोड में तो आ रही है। सो let hope so आगे भी कुछ यहाँ पे इस तरह की डील्स हमें देखने को मिले। What do you think guys, comment section में बता देना ज़रूर इस बात पे। अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के बारे में, जिसमें फैंस को काफ़ी ज़्यादा मतलब उनको लगता है कि उनका कुछ क्लब कुछ कर नहीं रहा। बट आप देखिए लास्ट सीजन जिस तरह से उन्होंने बिहाइंड द सीन जो चेंजेस किए हैं उसका इंपैक्ट आपको ऑन फील्ड भी देखने को मिला। एंड uh, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे मंदार ताम्हाने की। जी गाइस, आपने सीईओ एक इस तरह का लाया कि जो उन्होंने बीएफसी के साथ बेहतरीन काम किया है। उसके बाद उन्होंने यहाँ पे क्लब का जो सेटअप है वो चेंज किया, जहाँ पे उन्होंने नौसद मूसा को यहाँ पे यूथ डेवलपमेंट में लाया। अभी खबर आ रही कि उन्होंने यहाँ पे सुहेल नायर जो अनदर बीएफसी का यहाँ पे क्या बोलते थे कि ग्रास रूट प्रोग्राम के जो हेड थे उनको भी वो यहाँ पे as a head of youth development and under 17 North East United FC के कोच के तौर पे लाए हैं। एंड वो अब सारा यहाँ पे जो उनका यूथ लेवल का सेटअप है उसको देखेंगे। तो इसका देखिए इंपैक्ट आपको तुरंत एक सीजन में यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड अपने आप को Rebuild कर रहा है, वो ऐसा नहीं कि सिर्फ अपनी फर्स्ट टीम को Rebuild कर रहा है। आप देखिए कि वो अपना ग्रास रूट, अपनी यूथ टीम्स एंड वहाँ पे भी ऐसे अपॉइंटमेंट कर रहा है कि जहाँ से मतलब उनके पास तो एक ये लग्जरी है कि वो नॉर्थ ईस्ट में है एंड वहाँ पे हम सबको पता है कि टैलेंट की भरमार है। सो वहाँ से वो सिलेक्टेड प्लेयर को अगर अच्छा पाथवे प्रोवाइड कर सकते हैं क्लब में, एंड हमने रिसेंटली देखा है कि उन्होंने अरुणाचल प्रदेश एफए के साथ पार्टनरशिप की है, उन्होंने मेघालय एफए के साथ पार्टनरशिप की है। So they are working on on that direction also and आगे आने वाले टाइम टाइम में आपको डेफिनेटली उसके फ्रूटफुल रिजल्ट डेफिनेटली मिलने वाले हैं। एंड जैसे बीएफसी से हम अभी एट the moment देखते हैं कि काफ़ी सारे यंगस्टर उनकी फर्स्ट टीम में आते हैं, उनकी यूथ टीम्स आप देखिए वन ऑफ द बेस्ट है, ग्रास रूट का उन्होंने AIFF की ओर से प्रोग्राम जीता है। इस तरह की चीज़ें आपको नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के लिए भी देखने को मिलेगी इन अपकमिंग ईयर्स। तो I think North East United fans को यहाँ पे एक्साइट होना चाहिए इस बारे में कि उनका क्लब यहाँ पे सही डायरेक्शन में अब आप बोल सकते हैं कि मूव फॉरवर्ड कर रहा है, कि जहाँ पे सिर्फ फोकस उनकी फर्स्ट टीम के ऊपर नहीं है, they are also want to build you can say कि great youth football also and उसी का आपको फिर आगे रिजल्ट भी मिलेगा। तो I think सुहेल नायर के appointment, I think it's a great appointment from the North East United side and I think इस सीजन मेरे को लगता है कि फर्स्ट टीम भी उनकी यहाँ पे बेटर ही करेगी आई थिंक, क्योंकि पेद्रो बेनाली ने भी ज़बरदस्त यहाँ पे काम किया है and they are working on some of the signing, so let's see I think, but I think they are going in you can say कि right direction I would say. Now let's move on to the another transfer news and उसमें भी Kerala Blasters ने अपने दो फॉरेनर्स यहाँ पे लेस्कोविच एंड यहाँ पे दाइसुके साकाई, इन दोनों को यहाँ पे गुड बाय बोल दिया है। और इसका मतलब है कि एट द मोमेंट अगर आप Kerala Blasters का फॉरेन अगर आप कंटिजेंट देखें तो उसमें दो ही प्लेयर कंफर्म है, नोहा सदोई एंड आपके एड्रियन लूना। बाकी यहाँ पे क्वेमे पेपरे हो गए या फिर फेडर कोनिश हो गए या फिर बाकी कोई यहाँ पे जोसो सतरियो हो गए, कोई भी प्लेयर यहाँ पे क्या बोलते हैं कि कंफर्म एट द मोमेंट उनके लिए नहीं है। सो लेट्स सी यहाँ पे फॉरेन साइनिंग्स में किस तरह से वो यहाँ पे और साइनिंग करते, करते हैं या फिर इन्हीं में से कौन कौन से प्लेयरों को रिटेन करते हैं, that will be interesting to see. But Leskovic पिछले तीन सालों में आई थिंक एक क्रूशियल पार्ट रहे थे यहाँ पे Kerala Blasters के लिए एंड दाइसुके साकाई का भी ओवरऑल मैं बोलूँगा कि अच्छा सीजन था, but I think now Asian quota removed, I think maybe they look for another player. So at the moment two foreigners from the Kerala Blaster, let's see कौन कौन यहाँ पे रिटेन किया जाता है। मुंबई सिटी ने फाइनली यहाँ पे ब्रेंडन फर्नांडिस की साइनिंग ऑफिशियल भी कर दी है। जी हाँ guys, Brandon joining to Mumbai City for three years. And मेरे को एक इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग प्रोस्पेक्ट इसलिए भी लगता है क्योंकि पीटर केटकी ने हम सबको पता है कि जब यहाँ पे टाइटल जीता कप कप टाइटल आईएसएल का, उसके बाद एक इंटरेस्टिंग चीज़ बोली थी कि मैं तो देखना चाहता हूँ कि भाई मैं आईएसएल है वो अपने पूरी इंडियन कंटीजेंट के साथ जीतना चाहता हूँ। एंड उसमें मेरे को लगता है कि ब्रेंडन आप आप बोल सकती है उस डायरेक्शन में एक साइनिंग हो सकती है क्योंकि ब्रेंडन का जो रोल है वो अटैकिंग मिडफील्डर का ज़्यादा है। एंड आई थिंक हमको पता है कि सभी आईएसएल क्लब में अटैकिंग मिडफील्डर के रोल पे यहाँ पे most of the time foreigners को ही रखा जाता है। तो आई थिंक पीटर केटकी कहीं ना कहीं वो विक्रम प्रताप सिंह चांगते एंड क्या बोलते हैं ब्रेंडन, इन इन तीनों का इस तरह से कॉम्बो बिठाना चाहते हैं। फ्रंट में कोई मे बी फॉरेन स्ट्राइकर या फिर उस तरह से। तो I think he is cooking something and I think uh, Brandon's signing for Mumbai City will be a great great thing and uh, let's see किस तरह से वर्कआउट होती है। But I think under Peter Ketki he will definitely sign, उसमें कोई डाउट नहीं है। लास्ट में बात करते हैं ओडिशा एफसी के बारे में, तो उन्होंने भी अपने चार पांच प्लेयर को यहाँ पे गुड बाय बोल दिया है जो कि वो चाहते हैं कि उनको रिप्लेस करें। तो उसमें भाई विघ्नेश दक्षिणामूर्ति, सिवाय गोडार्ड फ्रॉम फॉरेन कोटा जो कि एज एक्सपेक्टेड क्योंकि उनका उतना कुछ खास इंपैक्टफुल परफॉर्मेंस आया नहीं है। प्रांजल को यहाँ पे टाटा बाय बाय बोल दिया है। Then Aniket Jadhav and Michael Soosairaj, इन दोनों को भी यहाँ पे टाटा बाय बाय बोल दिया है। आई थिंक मेरे को लगता है कि वो रिफ्रेशमेंट की जरूरत भी थी उनको बेंच पे। To be honest I think they need a some more quality player on the bench rather than you can say कि एवरेज प्लेयर। इंडियन अगर प्लेयर की भी बात करें, फॉरेन में मैंने जैसे बोला कि गोडार्ड भी उतना कुछ खास, खास इंपैक्ट नहीं डाल रहा था। तो लेट्स सी यहाँ पे Sergio Lobera and Odisha FC यहाँ पे इनके रिप्लेसमेंट के तौर पे कौन कौन प्लेयर्स प्लेयर को लाता है। I think that will be really really interesting to see. So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like, share and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।